हेलो my dear students, स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल Pharma View में। दोस्तों, Allotment Letter अभी आया नहीं है, उसके बारे में कुछ जानकारियां हैं जो मैं आपको शेयर करने वाला हूं। वीडियो ख़त्म होने के बाद आप ये मत कहिए कि Allotment Letter नहीं आया फिर भी वीडियो क्यों बनाया जा रहा है। अब वीडियो बनाने का मेन मकसद यह है कि बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं कब आने वाले हैं Allotment Letter, और बहुत सारे तो ऐसे भी हैं बच्चे कि मतलब वो Allotment Letter का इंतजार करें नहीं तो वो कहीं और एडमिशन ले लेते। तो वीडियो बनाने का बेसिकली यही मकसद है कि Allotment Letter कब आएगा सही जानकारी ले लें, ठीक है। एक्यूरेट तो जानकारी नहीं मिल सकता, लेकिन फिर भी एक कोशिश करेंगे एक्यूरेट जानकारी दे करके और आपको बताएं कि Allotment Letter कब तक आ सकता है। इसके लिए हम चलेंगे सबसे पहले यूनिवर्सिटी की साइट पे। तो चलिए हम यूनिवर्सिटी की साइट पे चलते हैं और देखते हैं क्या कुछ जानकारियाँ हैं। दोस्तों, जैसे आप लोग जाते हो यूनिवर्सिटी की साइट पे तो जो व्यू ऑल न्यूज में जाते हो तो एक नोटिफिकेशन आया पड़ा हुआ है। हालांकि नोटिफिकेशन कई दिनों का आया हुआ है, लेकिन मैं अभी बना रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे आखिर कब तक आएगा Allotment Letter. मैं वीडियो बनाने वाला था नहीं, लेकिन अब बनाना पड़ रहा है मुझे। अब आप लोग देखो यहाँ पे क्या चीज़ें हो रही हैं। ये बेसिकली परीक्षा के संदर्भ में है। देखिए, जब मेरिट लिस्ट आने वाला था, जिस समय मेरिट लिस्ट स्टार्ट होने वाली थी, उस समय भी कुछ यही चल रहा था कि Allotment Letter नहीं आ रहा था। और जब भी कॉल करो Uttar Pradesh state medical faculty में, तो वो लोग ये नहीं बता रहे थे कि Allotment Letter, अ, मेरिट लिस्ट कब तक आएगी, बल्कि वो केवल ये बता रहे थे कि साइट चेक करते रहो। तो भैया जी, हम कितना साइट चेक करें, चार महीने से तो साइट ही चेक कर रहे हैं। तो चलिए नीचे आते हैं, देखो आप लोग इसे किसके संदर्भ में है ये। देखिए, ये जो है वो परीक्षा के संदर्भ में है, ठीक है, क्योंकि जो Uttar Pradesh state medical faculty की जो परीक्षाएं हो रही हैं उसके संदर्भ में है। इससे कुछ रिलेट करके मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले पढ़िए इस, इसको पढ़िए आप। विषय मई 2020 में जारी समय सारणी में लिखित परीक्षाओं की तिथि में संशोधन के संबंध में। अब जैसे आप लोग नीचे आओगे, ठीक है, तो यहाँ पे क्या दे रहा है दोस्तों, लिखित परीक्षाओं की संशोधित समय सारणी शीघ्र ही कार्यालय पर अधिकृत वेबसाइट पर अपलोड कराई जाएगी। स्कूल परीक्षाएं इतने तथा मौखिक व पर-, अ, मौखिक व प्रयोगात्मक परीक्षाएं 30/5/2022 और 31/5/2022। आप लोग इस डेट को नोटिस कीजिए ज़रा। अब कहने का मतलब क्या है मैं आपको बता देता हूँ कि तिथियों में संपन्न कराकर मार्क्स एंट्री पैनल तक तत्काल अपलोड करें। अब देखिए, इसका कहने का मतलब है कि Uttar Pradesh state medical faculty में जो परीक्षाएं होने वाली हैं, वो जो प्रैक्टिकल परीक्षाएं हैं वो इतने दिनों तक संपन्न करा ली जाएंगी, ठीक है। इसके पहले मेरिट लिस्ट में भी ऐसा ही हुआ था कि इसमें संपन्न हुआ तब जाके आपका मेरिट लिस्ट आया। तो ठीक और ठीक यही प्रोसेस यहाँ भी चलने वाला है। ये नहीं कह सकते कि मेरिट लिस्ट कब आए, Allotment Letter कब आएगी। Allotment Letter दोस्तों जब आएगी तो मैं आपको वीडियो के थ्रू तो बता ही दूंगा, लेकिन अभी ये जानने वाली बात यह है कि इस जो है इस महीने में तो मुझे नहीं लगता Allotment Letter आने वाली है। Allotment Letter जो आएगा वो आपका अगले महीने में आएगा। जैसे इन्होंने मेरिट लिस्ट में इतना लेट किया था, वैसे लोग Allotment Letter में भी लेट कर रहे हैं। देखिए, अभी के लिए ये जानकारी है। मैं एडमिशन से रिलेटेड हर एक जानकारी देता हूँ, तो ये जानकारी देना काफ़ी ज़रूरी था क्योंकि बहुत ही बच्चे पैनिक हो रहे हैं और बहुत लोग ऐसे हैं जो एडमिशन कहीं और भी लेना चाहते हैं और Allotment Letter के चक्कर में नहीं आ रहा है, जिसके लिए एडमिशन नहीं ले पा रहे हैं।
तो दोस्तों ये वीडियो में बस इतना ही इन्फॉर्मेशन है, अभी कहीं भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है Allotment Letter को लेकर के। मैं एक बस आंकड़ा बताया हूँ, एक अनुमान लगाया हूँ कि हाँ इस दिन तक Allotment Letter आ जाएगी, वो है अगले मंथ तक, ठीक है। तो जैसे ही आएगा मैं आपको वीडियो के थ्रू ज़रूर बताऊँगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, या तो आप फार्मेसी से रिलेटेड कोई न्यूज़ जानना चाहते हैं तो मेरे लिए चैनल डेडिकेटेड है। तो दोस्तों मिलेंगे हम ऐसा ही एक और शानदार वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, keep learning and keep exploring yourself, have a good day. Thanks for watching this video. धन्यवाद।
خلوني نعيش حياتي، ناخد أنا راحتي، ليه فات مات ولو من ذكرياتي، ننساو شوية الهم من الماضي نتعلم.